हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कशन करेंगे हेडलाइट और Headlamp. हेडलाइट और Headlamp क्या होता है, इनका construction कैसा होता है और इनका वर्किंग कैसे होता है। ऑटोमोबाइल्स में बहुत अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग डिज़ाइन के हेडलाइट का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें लगने वाले Headlamp अलग-अलग प्रकार के होते हैं, तो आ, उनके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले आज हम बात करते हैं जो मेन जो कंटेंट है, जो टॉपिक है, किस किस टॉपिक पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइट और Headlamp. हेडलाइट और Headlamp क्या होता है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। दूसरा टाइप्स ऑफ Headlamp. ऑटोमोबाइल्स में प्रयोग की जाने वाली जो हेडलाइट है उसमें Headlamp कितने प्रकार के होते हैं उसकी डिस्कशन करेंगे। उसके बाद construction एंड वर्किंग, Headlamp का जो construction और वर्किंग होता है वो किस प्रकार से होता है। उसके बाद हेड हेडलाइट बीम क्या होता है और हेडलाइट विजिबिलिटी रेंज क्या होती है, क्योंकि ऑटोमोबाइल्स में जो Headlamp या हेडलाइट का इस्तेमाल किया जा रहा है उनकी जो रिफ्लेक्शन है सड़क पर, उनकी विजिबिलिटी रेंज अलग-अलग होती है, तो उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं headlight versus headlamp. Headlight versus headlamp है क्या? हेड ऑटोमोबाइल्स में आपने देखा होगा अलग-अलग प्रकार की अलग-अलग कंपनियों की गाड़ियाँ मार्केट में हैं, उनमें जो हेडलाइट है, हेडलाइट अलग-अलग डिज़ाइन की हेडलाइट का इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे, इस हेडलाइट का डिज़ाइन अलग है, इस लाइट का हेडलाइट का डिज़ाइन अलग है। तो ये हो गया हेडलाइट, जो एक ग्लास, सील्ड ग्लास की जो पूरी असेंबली लगी रहती है कार में फ्रंट साइड में, उसको हेडलाइट बोला जाता है। और उसके अंदर लगने वाले बल्ब को, जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं, जो उसके हेडलाइट के अंदर जो बल्ब लगता है उसको Headlamp बोला जाता है, जिसको आप ये इस फिगर में देख रहे हैं, जो अंदर बल्ब लगता है उसको Headlamp बोला जाता है। तो ये सबसे पहले तो ये क्लियर होना चाहिए हमें कि हेडलाइट वर्सेस Headlamp में दोनों में डिफरेंस क्या है। तो वही है कि जो मेन असेंबली होती है उसको हेडलाइट बोला जाता है और जो उसके अंदर जो बल्ब लगता है उसको Headlamp बोला जाता है। टाइप्स ऑफ Headlamp, जो ऑटोमोबाइल्स में जो लैंप्स का इस्तेमाल किया जा रहा है वो कितने प्रकार के होते हैं। जो सबसे पुराना और सबसे अधिक मात्रा में जो जिनका इस्तेमाल किया जाता है उनको टंगस्टन Halogen बल्ब बोला जाता है। इसमें Halogen गैस भरी रहती है, इसीलिए इसको Halogen टंगस्टन Lamp बोला जाता है या बल्ब बोला जाता है। उसके बाद सेकंड जो आता है HID बल्ब आता है, उसको बोलते हैं हाई इंटेंसिटी डिस्चार्ज बल्ब भी बोला जाता है, जिसका इस्तेमाल आजकल किया जा रहा है, जो थोड़ा कॉस्टली होता है और इसकी जो इंटेंसिटी होती है वो बहुत अधिक होती है, रिफ्लेक्शन सड़क पर इसका बहुत ज़्यादा होता है। उसके बाद आता है LED बल्ब, जो सबसे आधुनिक आजकल सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसका ऑटोमोबाइल्स के साथ साथ घरों में भी इस्तेमाल किया जा रहा है, इनको LED बल्ब बोला जाता है। तो इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद laser lamp, जो सबसे आधुनिक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो है laser lamp. तो आजकल की महंगी गाड़ियों में इन लैंपों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, तो इनका आगे construction और वर्किंग के बारे में बात करते हैं।
सबसे पहले हम बात करेंगे HID projection lamp की। जो HID projector lamp है, ये का construction कैसा होता है, इसका वर्किंग कैसा होता है, इसको जानते हैं। इसमें आप देख रहे हैं ये पूरे बल्ब असेंबली है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये पूरी बल्ब असेंबली है। इस बल्ब असेंबली के अंदर क्वार्ट्ज आर्क ट्यूब लगी रहती है। ये क्वार्ट्ज आर्क ट्यूब लगी रहती है जिसमें फिलामेंट लगे हुए होते हैं। और इस जो ये जो ग्लास है, बल्ब का जो ग्लास है, इसमें आप देख रहे होंगे यहाँ पर येलो कलर की एक लेयर है जिसको फॉस्फोरस कोटिंग बोला जाता है। ये फॉस्फोरस कोटिंग का जो बल्ब की जो रोशनी है उसका रिफ्लेक्शन या उसको ब्राइट करने के लिए ये फॉस्फोरस कोटिंग की जाती है। और जो अंदर क्वार्ट्ज आर्क ट्यूब लगी रखी है वो दोनों तरफ से फ्रेम से सपोर्ट रहती है जिसको होल्ड किया जाता है। और इसके अंदर मरकरी वेपर, सोडियम की गैसें भरी रहती हैं, जो जिन गैसों से इनका रिफ्लेक्शन को बढ़ाया जाता है। साथ में आर्गन गैस का इस्तेमाल भी इसमें किया जाता है। तो इसका वर्किंग क्या है, जब अगर हम इसमें इस बल्ब में बैटरी से इलेक्ट्रिक की सप्लाई दी जाती है तो इलेक्ट्रिक की सप्लाई देने से क्या होता है कि जो इसके कॉन्टैक्ट पॉइंट होते हैं, जो कॉन्टैक्ट पॉइंट होते हैं अंदर आप देख रहे हैं यहाँ पर ये आप देख रहे हैं दो कॉन्टैक्ट पॉइंट है, ये इस, इसका पीछे का ब्रैकेट है, होल्डर है। तो जब ये कॉन्टैक्ट ब्रेकर पॉइंट में सप्लाई आती है तो सप्लाई आने से क्या होता है, जो क्वार्ट्ज आर्क ट्यूब होती है उसमें अल्ट्रावायलेट, जो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर जो ये अंदर आर्क ट्यूब है, इसमें अल्ट्रावायलेट लाइट प्रोड्यूस होती है। अल्ट्रावायलेट लाइट प्रोड्यूस होने से क्या होता है, जब वो फ्लोरोसेंट लेयर पर पड़ती है तो फ्लोरोसेंट लेयर में पड़ने से क्या होता है, जो उसका रिफ्लेक्शन होता है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जाता है और उसकी एंटीसिटी जो इंटेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये था HID bulb. अब इसके बाद जो सबसे ज़्यादा आजकल इस्तेमाल किया जा रहा है वो होता है Halogen टंगस्टन बल्ब। उसके बारे में बात करते हैं। Halogen टंगस्टन Lamp होता क्या है, ये आप सामने देख रहे हैं, ये Halogen टंगस्टन बल्ब है। Halogen टंगस्टन बल्ब में आप देख रहे होंगे दो प्रकार के फिलामेंट हैं। कई गाड़ियों में दो प्रकार के फिलामेंट वाला बल्ब इस्तेमाल होता है, कई में दो बल्बों का इस्तेमाल किया जाता है। इस बल्ब के अंदर Halogen गैस भरी रहती है और ये जो आप देख रहे हैं ये टंगस्टन फिलामेंट हैं, दो लगे हुए हैं। इसमें एक होता है मेन फिलामेंट, होता है सेकंड फिलामेंट। और ये जो ग्लास का बल्ब होता है ये बाहर से सील्ड रहता है। और ये पीछे आप देख रहे होंगे यहाँ पर तीन टर्मिनल हैं, जो एक टर्म दो शॉर्ट होते हैं और दो टर्मिनल अलग-अलग से स्विच के साथ कनेक्टेड रहते हैं। इसमें हाई बीम और लो बीम की व्यवस्था रहती है। ये जो Halogen टंगस्टन Lamp है इसका इस्तेमाल आजकल बहुत ज़्यादा अधिकतर गाड़ियों में आपको ये देखने को मिलेगा। इसके अंदर Halogen गैस भरी रहती है। जब इसमें इलेक्ट्रिक की सप्लाई दी जाती है तो उस समय टंगस्टन फिलामेंट में लाइट जनरेट हो जाती है। लाइट जनरेट होने से क्या होता है, जो Halogen गैस होती है, Halogen गैस के कारण उसकी लाइट जो होती है वो काफ़ी ब्राइट हो जाती है और Halogen गैस के कारण ही इसका जो फिलामेंट है वो जलने से बच जाता है।
इसके बाद आता है LED बल्ब। जो LED बल्ब है, LED बल्ब का ही इस्तेमाल आजकल बहुत अधिक गाड़ियों में या सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। इसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी का कंज्यूम बहुत कम होता है, इसलिए इस बल्ब का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। इसका सबसे पहले इसका construction समझें, इसका construction कैसा होता है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर construction है। इस, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर दो प्रकार के इसमें सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल होता है, जो होता है P type diffuse type semiconductor का और दूसरा एन टाइप एपिटैक्सियल सेमीकंडक्टर का इसमें इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके नीचे आप देख रहे होंगे यहाँ पर एक गोल्ड लेयर होती है और ये जो ऊपर आप देख रहे हैं यहाँ पर दो मेटल की लेयर हैं। मेटल की लेयर के सेंटर में जो बीच में है यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी रिफ्लेक्ट होती है और ये यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो मेटल लेयर है ऊपर से इसमें एक पॉजिटिव सप्लाई दी जाती है और नीचे से इसमें नेगेटिव सप्लाई दी जा दी जाती है। तो जो इसका कार्य करने का ढंग है, जो अगर हम ये LED बल्ब की बात करें तो इस बल्ब में कई प्रकार के जो LED आप देख रहे होंगे, कई प्रकार के LED इसमें माउंट किए रहते हैं। अब इनका डिज़ाइन जो माउंटिंग का है वो आवश्यकता अनुसार किसी भी प्रकार का हो सकता है। इसमें जब इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई दी जाती है तो एन टाइप सेमीकंडक्टर से क्या होता है, electron P type diffuse semiconductor में जाते हैं, यहाँ से ऊपर को वो जाते हैं। तो जो पी टाइप सेमीकंडक्टर होता है इसमें क्या होता है, होल होते हैं, और जो एन टाइप कंडक्टर होता है, सेमीकंडक्टर होता है, यहाँ से जब इलेक्ट्रॉन पी टाइप सेमीकंडक्टर में जाते हैं तो उसमें होल होने से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जब उस होल से सामने आते हैं, उस होल पर जाते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होने से क्या होता है, वो बाहर को रिफ्लेक्ट होती है। जैसे आप इसमें वर्किंग समझें, ये इलेक्ट्रॉन ऊपर को जा रहे हैं, वो होल में जैसे ही आते हैं तो ऊपर को जो उसमें रिफ्लेक्शन होता है वो रिफ्लेक्शन बाहर को निकलता है। तो ये जो LED बल्ब होता है ये काफ़ी एफिशिएंटली वर्क करता है और इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम, बहुत कम इसमें कंज्यूम होती है। इसके बाद जो आप देख रहे हैं यह है laser lamp. ऑटोमोबाइल्स में आजकल जो गाड़ियां हैं उनमें गाड़ियों में laser lamp का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। Laser lamp जो होते हैं ये काफ़ी कॉस्टली होते हैं और काफ़ी महंगी गाड़ियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें जो आप देख रहे हैं लेज़र, ये पीछे आप देख रहे हैं जो ये लेज़र प्रोजेक्टर है। लेज़र प्रोजेक्टर से जब लेज़र निकलती है तो वो फॉस्फोरस कोटेड एक लेंस में पड़ती है। उस लेंस में पड़ने से क्या होता है, वो काफ़ी ब्राइटली सड़क पर पड़ती है। तो इसके वर्किंग में जब हम इसमें इलेक्ट्रिक की सप्लाई दी जाती है तो जो इसका लेज़र प्रोजेक्टर है, लेज़र प्रोजेक्टर जो होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के सिद्धांत पर कार्य करता है। जब इसमें इसकी जो लेज़र है वो फॉस्फोरस कोटिंग में पड़ती है, जो सामने फॉस्फोरस कोटिंग होती है उस फॉस्फोरस कोटिंग में पड़ती है तो वो जो फॉस्फोरस कोटिंग होती है वो येलो प्रकार की होती है, येलो उसमें कलर होता है। तो जब उसमें लेज़र पड़ती है तो लेज़र पड़ने से क्या होता है, वो काफ़ी ब्राइटली सड़क पर रिफ्लेक्ट होती है।
तो इसका वर्किंग एक बार समझते हैं। ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर येलो प्रकार का एक लेंस है। लेंस में जब ये लेज़र गुजरता है तो लेज़र से एक जो इसकी रोशनी होती है वो काफ़ी ब्राइटली सड़क पर प्रोड्यूस होती है, रिफ्लेक्ट होती है, जिससे कि ये एफिशिएंटली, काफ़ी एफिशिएंटली ये वर्क करता है। इसका इस्तेमाल काफ़ी महंगी गाड़ियों में किया जाता है। हेडलाइट बीम, जो हेडलाइट होती है उसका सड़क पर जो बीम पड़ता है वो किस प्रकार का होता है। इसमें दो प्रकार के बीम होते हैं, हाई बीम और लो बीम होता है। इसमें जो रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल किया था, बीम को रिफ्लेक्ट करने के लिए इसमें रिफ्लेक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, जो पैराबोलिक टाइप का रिफ्लेक्टर का इसमें इसमें इस्तेमाल किया जाता है। जब बल्ब से रोशनी निकलती है, रोशनी जब निकलती है वो रिफ्लेक्टर पर पड़ती है। आप देख रहे होंगे रिफ्लेक्टर पर किसी एक एंगल पर पड़ती है। एंगल जब जब हाई बीम में, क्योंकि हाई बीम में जब लोअर जो नीचे वाला जो फिलामेंट होता है वो जलता है, जब उसमें रिफ्लेक्शन होता है तो ये स्ट्रेट सड़क पर पड़ता है। ऐसी लो बीम में अगर बात करें तो लो बीम में क्या होता है, जो हाइट पर बल्ब होता है वो बल्ब जलता है, उसका रिफ्लेक्शन का जो एंगल होता है रिफ्लेक्टर पर वो चेंज होता है, और चेंज होने से क्या होता है, जो रिफ्लेक्शन होता है वो सड़क पर नीचे और सामने की ओर पड़ता है। अब जो ऑटोमोबाइल्स हैं, ऑटोमोबाइल्स में जो मैंने अभी आपको बताया हेडलाइट, कई प्रकार के हेडलाइट होती है, इसमें अलग-अलग प्रकार के Headlamp का इस्तेमाल होता है। तो उन Headlamp का जो डिस्टेंस है, जो डिस्टेंस है वो सड़क पर कैसे पड़ता है, कितने कैसे कैसे पड़ता है वो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। जो Halogen बल्ब होता है, Halogen बल्ब की अगर हम डिस्टेंस देखें सड़क पर तो वो 30 मीटर से 40 मीटर के आसपास होती है। और जो HID bulb होता है, हाई इंटेंसिटी डिस्चार्ज जो बल्ब होता है, उसका जो सड़क पर रिफ्लेक्शन होता है वो 70 मीटर या 80 मीटर के आसपास हो जाता है। और जो LED बल्ब है, LED बल्ब का जो रिफ्लेक्शन है वो 300 से 400 मीटर तक हो जाता है। ये देखो, ये काफ़ी इसका इंटेंसिटी काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी ब्राइट होती है। और जो लेज़र लाइट होती है वो LED बल्ब से भी काफ़ी ज़्यादा होता है, उसका 3 या 4 गुना ज़्यादा उसमें उसकी इंटेंसिटी और उसका रिफ्लेक्शन होता है, जो कि 600 मीटर तक का इसका रिफ्लेक्शन होता है। तो ये आप समझ पा रहे होंगे इसमें कि इनमें डिस्टेंस के अकॉर्डिंग ही इसमें वर्किंग इनकी बढ़ जाती है, इनकी कॉस्ट भी बढ़ जाती है। तो आशा करता हूँ कि ये समझ में आया होगा आपका। Thank you.